India vs South Africa, यहाँ पर है तीसरा टी ट्वेंटी मैच। पहले दो मैच जिसमें पहला मैच बारिश की वजह से कैंसिल हो गया था और दूसरा मैच जिसमें मैंने प्रिडिक्शन की थी बिल्कुल सही निकली। आप यहाँ पर देख सकते हो शुभम गिल वगैरह सारे प्लेयर फ्लॉप हो गए थे। तो दूसरे मैच में मैंने जो आपको कॉम्बिनेशन बताया था टीम का, जिसने भी वो कॉम्बिनेशन ट्राई किया अल्ट्रा क्लीन सेव रहा है। इसके अलावा बीबीएल की टीम भी मैंने दी है, आप टेलीग्राम पर जाके देख सकते हो। सभी ने यहाँ पर एक ही चीज़ की है और वो है प्रॉफिट, ठीक है, क्योंकि Perfect Win का एक ही काम है, वो है आप सभी को प्रॉफिट दिलाना। तो सभी ने बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न किया है, मैंने खुद ने बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न किया है। तो डेफिनेटली हमारा अब टारगेट ये है कि लॉस में नहीं जाके अब इस प्रॉफिट को और भी ज़्यादा बढ़ाना, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, जैसे मैंने आपको एक मैच में प्रॉफिट करा दिया और दूसरे मैच में हरा दूँ तो कोई सेंस नहीं बैठता है। तो इसके लिए इस तीसरे मैच के अंदर हमें टीम इस तरीके से बनानी पड़ेगी कि जो प्रॉफिट हमने कमाया उसको और बढ़ाया जाए। साथ में हमारी जो ग्रैंड लीग के अंदर जो रैंक आ रही है वो टॉप हंड्रेड के अंदर आई थी, तो अब हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि रैंक वन आ जाए या फिर टॉप टेन के अंदर तो हम आ ही जाए आराम से। तो कहीं ना कहीं हमारा ये टारगेट और कॉम्बिनेशन होना चाहिए जिसकी वजह से यहाँ पर हमारी रैंक वन आए, ठीक है। तो रैंक वन लाना कोई मुश्किल बात नहीं है, रैंक वन जो लाता है वो अपने जैसा ही पर्सन लाता है। तो क्यों ना अपनी टीम का कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बनाया जाए कि रैंक वन आ सके, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको टीम का कॉम्बिनेशन देने वाला हूँ। देखो प्लेयर का स्टेट वगैरह देखोगे तो उसका कोई तुक नहीं है, ठीक है। जैसे कि शुभम गिल यहाँ पर लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गया था, तो इस मैच के अंदर इसका सिलेक्शन रेशियो और कम हो गया, सिर्फ देखोगे तो सिक्सटी टू परसेंट का ही है। तो यहीं पर लोग गलती करेंगे। अब इस मैच के अंदर मैं शुभम गिल पे वेटेज देने वाला हूं, ठीक है। तो शुभमन गिल जो है वो कहीं ना कहीं अच्छा ऑप्शन होगा। तो यहाँ पर मैं बस आपको एक आइडिया देना चाहता हूँ। कुल मिला के यहाँ पर मेरा कहने का ये मतलब है कि इस, इस मतलब इस मैच के लिए जो हम टीम का कॉम्बिनेशन बनाएंगे वो कॉम्बिनेशन होगा सात चार का, ठीक है। कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको सात फिक्स प्लेयर बताऊंगा, चार ट्रम्प प्लेयर बताऊंगा और एक टीम और हम लगाएंगे वो लगाएंगे आठ तीन का, ठीक है। यानी कि आठ ट्रम्प प्लेयर है और साथ में सॉरी आठ फिक्स प्लेयर है और तीन यहाँ पर ट्रम्प प्लेयर रहेंगे। और एक आखिरी कॉम्बिनेशन और ट्राई कर सकते हो जिसमें आप छः फिक्स प्लेयर को लोगे, चार ट्रम्प प्लेयर को लोगे और एक रिस्की प्लेयर को लोगे, ठीक है, जो कि हमारा कैप्टन और वाइस कैप्टन भी होगा। तो ये टीम हमें यहाँ पर बनानी है जिससे हम यहाँ पर मैक्सिमम प्रॉफिट निकाल पाए। तो लास्ट वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि डेफिनेटली यहाँ पर स्टब और क्लासेन दो एक अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं, लेकिन हम पर्सनली किसी एक विकेट कीपर के साथ में जाना प्रीफर करेंगे क्योंकि एक मिनिमम तो हमें सेलेक्ट करना ही है, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट मैच का भी यहाँ पर आप देखोगे तो क्लासेन मेरे लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहने वाला और स्टब भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो यहाँ पर हम दो टीमें बनाएंगे, यानी कि टोटल तीन टीमें हम ग्रैंड लीग के लिए बना रहे हैं। तो जिसमें से दो टीमों के अंदर एक टीम के अंदर हम यहाँ पर वेटेज देंगे क्लासेन को और दूसरे यहाँ पर प्लेयर को देंगे स्टब्स को वेटेज, क्योंकि देखो यहाँ पर सिलेक्शन रेशियो काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप स्मॉल लीग की तरफ जा रहे हो तो आपको क्लासेन को वेटेज देना है, लेकिन आप ग्रैंड लीग में बना रहे हो तो स्टब्स का वेटेज दे सकते हो। तो दो टीमें होगी। क्लासेन यहाँ पर हमारा फिक्स प्लेयर है जिसकी वजह से हमें यहाँ पर एक टीम के अंदर क्लासेन को वेटेज देना है एज ए विकेट कीपर और एक प्लेयर यहाँ पर स्टब को यहाँ पर वेटेज देना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो चार ट्रम्प प्लेयर की बात कर लेता हूँ जिसे आप अपनी टीम के अंदर वेटेज दोगे। तो सबसे पहला यहाँ पर जो ट्रम्प प्लेयर है वो स्टब्स रहने वाला है।
ठीक है। इसी के अलावा बैट्समैन से बात करूँ तो शुभमन गिल यहाँ पर हमारा ट्रंप प्लेयर है, डेविड मिलर भी यहाँ पर मेरी तरफ से ट्रंप प्लेयर रहने वाला है। रिंकू सिंह को मैंने लास्ट मैच के अंदर ट्रंप प्लेयर बनाया था, तो इस मैच के इस मैच के अंदर हम ट्रंप प्लेयर नहीं बनाएंगे इसको। इसके जगह पे आप तिलक वर्मा को बनाओ तो ज़्यादा मेरे हिसाब से अच्छा ऑप्शन आपके लिए रहेगा, ठीक है। तो आप तिलक वर्मा को वेटेज दे सकते हो। तो यहाँ पर टोटल मैंने आपको चार ट्रम्प प्लेयर बता दिए हैं, ठीक है। एक हमारा स्टब्स है जो कि विकेट कीपर से है, यहाँ पर भी शो नहीं हो रहा है, मतलब मैंने क्लिक नहीं किया होगा, बट यहाँ पर देखो बैट्समैन में से तीन है, शुभमन गिल, डेविड मिलर और तिलक वर्मा। देखो ये मिलर किलर है, मतलब आप डेविड मिलर को एक टाइम का किलर भी कहते थे कि ये रन बनाने पर आता था तो जोरदार रन बनाता था, तो कहीं ना कहीं ये तीनों के तीनों भी यहाँ पर क्या रहने वाले हैं, ट्रम्प प्लेयर रहेंगे। इसी के साथ में स्टब्स यहाँ पर विकेट कीपर से ट्रम्प प्लेयर है, ठीक है। तो चार यहाँ पर मैंने आपको ट्रम्प प्लेयर बता दिया है। इसके अलावा आप एक टीम और बनाओगे, उसके अंदर यहाँ पर आप जो आप फिक्स प्लेयर को वेटेज दोगे या फिर इसी टीम में आप फिक्स प्लेयर वेटेज दोगे तो फिक्स प्लेयर के तौर पे क्लासन रहने वाला है। एक बार इन प्लेयरों को यहाँ से मैं हटा देता हूँ ताकि थोड़ा आप इजीली समझ पाओ कि हम किस किस को यहाँ पर वेटेज देंगे, ठीक है। तो विकेट कीपर से क्लासन हमारा फिक्स प्लेयर रहेगा। अब यहाँ पर इसका मतलब ये है कि दोनों को एक साथ नहीं लेना है, स्टब और क्लासन, ठीक है। तो अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप सात चार का कॉम्बिनेशन ले रहे हो या फिर आप आप आठ तीन का कॉम्बिनेशन ले रहे हो, तो आठ तीन के कॉम्बिनेशन में क्लासन को वेटेज दे देना और सात चार के कॉम्बिनेशन में आप स्टब्स को वेटेज दे देना। बैट्समैन में से बात करूँ तो सूर्य कुमार यादव यहाँ पर बिना किसी डाउट के आपके लिए एक फिक्स प्लेयर रहने वाला है। इसी के साथ में हम यहाँ पर हेनरिक्स को भी एज अ सॉरी हाँ हेनरिक को भी यहाँ पर हम फिक्स प्लेयर के तौर पे वेटेज देंगे। रिंकू सिंह भी मेरे यहाँ पर फिक्स प्लेयर रहेगा। अब ये एक ट्रम्प प्लेयर नहीं रहा, ट्रम्प प्लेयर जो है वो यहाँ पर तिलक वर्मा है, ठीक है। इसी के अलावा ऑलराउंडर से मैं बात करूँ एडम मार्करम, ठीक है। इसी के साथ में अपना जडेजा भी इस बार आप फिक्स प्लेयर के तौर पे लोगे इस मैच के अंदर, क्योंकि सिचुएशन पूरी बदल जाती है। इस मैच के अंदर अगर मैं बात करूँ तो एक सौ अट्ठावन के आसपास यहाँ पर एवरेज रन बनेगा, ठीक है। तो अगर एक सौ अट्ठावन के आसपास के यहाँ पर एवरेज रन बनता है और बैट्समैन को यहाँ पर एडवांटेज मिलेगा तो कहीं ना कहीं हमें टीम भी उसी हिसाब से बनानी है। बॉलर्स की बात करूँ तो सिराज को हम यहाँ पर वेटेज देने वाले हैं। सिराज के साथ में हम थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। जो हम जिस प्लेयर पे रिस्क लेंगे वो हमारे पास दो ऑप्शन है। पहला है यहाँ पर अपना मुकेश कुमार, मुकेश कुमार के साथ में अपना शमसी, ठीक है। शमसी भी एक बेहतरीन प्लेयर है। जैसे कि अगर आप दो जैसे दो टीमें हम बनाएंगे तो एक के अंदर हम शमसी रखेंगे और एक के अंदर मुकेश कुमार को वेटेज देंगे, ठीक है। दोनों ही बॉलर को एकदम साथ में नहीं रखना है, दोनों ही बॉलर को अलग अलग करके रखना है। तो इस तरीके से अगर आप यहाँ पर अभी आप टीम देखोगे तो यहाँ पर मैंने आठ फिक्स प्लेयर रखे हुए हैं। आप फिक्स प्लेयर एक बार आपको फिर से बता देता हूँ। एक तो हमारा क्लासेन हो गया, सूर्य कुमार यादव हो गया, हेनरिक्स हो गया, इसके साथ में रिंकू सिंह है, एडम मार्करम है, रविंद्र जडेजा है, मोहम्मद सिराज है और साथ में शमसी है। शमसी की जगह पे आप मुकेश कुमार को भी वेटेज दे सकते हो, आप चाहो तो मुकेश के साथ में भी आप जा सकते हो।
और हाँ, यहाँ पर आप जडेजा को भी चाहो तो स्किप कर सकते हो किसी टीम के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने आपको ट्रंप प्लेयर बता दिए सारे सारे, और इनके साथ में आप देख सकते हो फिक्स प्लेयर भी बता दिए। अब बात करते हैं कोई एक ऐसा रिस्की प्लेयर जिसके साथ में हम जाएंगे एक एक्स्ट्रा टीम में, ठीक है। तो रिस्की प्लेयर जो है वो है यहाँ पर यशस्वी जायसवाल, जिसको मैंने अभी ऐड किया है। अब यशस्वी जायसवाल को रिस्की प्लेयर बना के आप चाहो तो वाइस कैप्टन के तौर पर भी सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, अगर इसको मौका मिलता है तो इसका सिलेक्शन रेशियो बहुत कम है, हर कोई यहाँ पर इसके ऊपर वेटेज नहीं देगा और इस चीज़ का हमें यहाँ पर पूरा का पूरा फ़ायदा लेना है। अगर इस चीज़ का हमें फ़ायदा लेना है तो कहीं ना कहीं जो हमारी टीम है वो कहीं ना कहीं बेहतर बनेगी और यहाँ पर हमारे जीतने के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर मेरा रिकमेंडेशन टोटल जो रहेगा वो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर अच्छे से बता दिया है। लेकिन अब यहाँ पर बात करते हैं कि स्मॉल लीग की टीम हमें कैसे बनानी है और ग्रैंड लीग की हाई रिस्क की टीम कैसे बनानी है जो कि रैंक वन और करीब ला पाए, ठीक है। बाकी ऑल ओवर आइडिया मैंने आपको दे दिया है कि आप टीम किस तरीके से बनाओगे, प्लेयर सिलेक्शन किस तरीके से करोगे और सारा कॉम्बिनेशन आप किस तरीके से करोगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि भाई यार तूने स्टेट वगैरह तो बताया नहीं, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप स्टेट देख के टीम बनाते हो तो आप ग्रैंड लीग कभी भी नहीं जीत सकते हो। मैं सिंपल सा आइडिया देता हूँ कि कोई प्लेयर के पहले कैसे खेला था उससे इस चीज़ का कोई मतलब नहीं है कि वो प्लेयर अब कैसे खेलेगा। ये टोटली सिचुएशन डिपेंड करती है प्लेयर की परफॉर्मेंस पे कि प्लेयर कितना अच्छा खेल सकता है, कितना अच्छा वो कॉम्बिनेशन बना सकता है। तो इस चीज़ का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे वो कॉम्बिनेशन कैसे बनाएगा, किसी सामने से अगर मान लो बैट्समैन है तो बॉल किस तरीके से आ रही है या फिर किस बैट्समैन के सामने आप क्या बॉलर रखते हो, तो ये सारी डिटेल्स में बहुत सारी चीज़ें काम करती है, तभी यहाँ पर हम ग्रैंड लीग विन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप ग्रैंड लीग कभी भी विन नहीं कर सकते हो। अब यहाँ पर जो आ, मैंने वीडियो भी बनाई है, ये वीडियो मेरी टोटली काम कर रही है प्रिडिक्शन के ऊपर। टोटली सारा का सारा खेल है प्रिडिक्शन का कि यहाँ पर हम प्रिडिक्शन कर रहे हैं वो किस हिसाब से कर रहे हैं, ठीक है, कि प्लेयर चलेगा या नहीं चलेगा, कोई प्लेयर है तो वो कितना अच्छा चलेगा। जैसे आज मैंने आपको बीबीएल की भी टीम दी थी, तो बीबीएल की मैंने आपको टीम दी तो उसके अंदर आपने कितना अच्छा प्रॉफिट कमाया, अल्ट्रा क्लीन स्वेप किया था, ठीक है। और जो मैंने second T twenty match India versus South Africa की टीम दी थी, उस सेकंड मैच के अंदर आपने भी अल्ट्रा क्लीन स्वेप किया था, ठीक है। तो मतलब ये ऐसे ही नहीं होता है, मतलब अगर आप लगातार प्रॉफिट कर रहे हैं, यहाँ पर अगर आप दूसरे यूट्यूबर देखे होंगे वो इस तरह की बातें कर रहे हैं, कुछ तो चलो ये बोल देते कि हमने बहुत अच्छा विन करा दिया, उनकी टीमों के कोई ठिकाने नहीं होते और कोई विनिंग प्रूफ भी नहीं दिखाते। कुछ यहाँ पर कहते हैं कि हमारा लक अच्छा नहीं चल रहा है, तो ऐसी फालतू बातें अपन बिल्कुल भी नहीं करते और फालतू चीज़ों को यहाँ पर मैं प्रमोट करना प्रीफर भी नहीं करता हूँ, ठीक है। तो कुल मिला के आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि अगर आप यहाँ पर अल्ट्रा क्लीन से विन करना चाहते हो तो आपको थोड़ा सीरियस होना पड़ेगा और यहाँ पर आपको मेरे को सपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो सपोर्ट करने के लिए कुछ भी नहीं आपको नहीं करना है, सिंपल इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। अगर आपको यहाँ तक वीडियो पसंद आई हो तो सिंपल आपका सिर्फ एक मिनट भी नहीं लगेगा, एक सेकंड ही लगेगा लाइक करने में। तो वीडियो को लाइक करके एक अच्छा सा comment कर देना कि आपके हिसाब से इस टीम के अंदर मेरे को क्या चेंजेस करना चाहिए या फिर आपके अकॉर्डिंग किस प्लेयर को अपन ऐड कर सकते हैं और किस प्लेयर को अपन रिमूव कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये चीज़ का फ़ायदा ये पड़ेगा कि यहाँ पर जब अपन टीम बनाएंगे तो उस टीम की वजह से हमारा जो टीम का कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो पाएगा। तो सारा खेल आप समझ चुके हो ना कि किस तरीके से रहेगा। तो अब यहाँ पर हम बनाते हैं हमारी जो मेन सबसे इंपॉर्टेंट जो ग्रैंड लीग की टीम है उसको, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम ग्रैंड लीग की टीम को बनाएं तो उसके लिए आप खेल को समझो कि टीम है वो किस तरीके से रहती है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर एक बार हम सारे प्लेयर को हटा देते हैं, तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पर सारे प्लेयर को हटा रहा हूँ। इसके अलावा फिर मैं नेक्स्ट टाइम मतलब अभी के अभी आपके सामने प्लेयरों को ऐड करूँगा, ठीक है। तो मैंने सारे प्लेयर यहाँ पर हटा दिए हैं। अब यहाँ पर हम चलते हैं कॉन्टेस्ट के ऊपर। अब देखो अब यहाँ पर आप क्या करोगे कि मेगा कॉन्टेस्ट खेलोगे जो कि यहाँ पर फोर्टी नाइन रुपीज़ की, जिसके अंदर एक लाख तैंतालीस हज़ार इको सॉरी एक करोड़ तैंतालीस लाख इकहत्तर हज़ार नौ सौ पैंतालीस स्पॉट है, जिसमें रैंक वन वाले को डेढ़ करोड़ रुपए मिलने वाले हैं, जो कि बहुत बड़ा प्राइस है। अब ये वाला कॉन्टेस्ट निकल के आप इससे थोड़ा छोटा कॉन्टेस्ट खेल सकते हो जो कि थर्टी नाइन रुपीज़ की एंट्री प्राइस है, दस रुपये यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। रैंक वन वाले को अठारह लाख रुपए है मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर एक करोड़ तैंतालीस लाख है और यहाँ पर सिर्फ चौदह लाख है, तो कॉम्पिटिशन कितना कम हो गया, ठीक है। इसी के अलावा आप चाहो तो मिनी ग्रैंड लीग भी खेल सकते हो, जैसे कि देखो अगर आप थोड़ा सा पैसा ज़्यादा लगाओ, जैसे यहाँ पर देखो तीन सौ पिचहत्तर की यहाँ पर आपको ग्रैंड लीग दिख रही होगी, तीन सौ पिचहत्तर रुपये, जिसके अंदर पैंतीस हज़ार टोटल टीमें होगी, एक करोड़ रुपए टोटल प्राइस पूल, रैंक वन वाले को पंद्रह लाख मिलेंगे। अब एक चीज़ मैं आपको बताऊं, अब जो हाई इन्वेस्टर है वो यहाँ पर क्या करते हैं कि दो तीन टीमें लगानी है, आप हाई इन्वेस्टमेंट नहीं, नहीं हो तो भी आप मान लो कि चार पाँच टीमें आप लगा पा रहे हो या फिर दो तीन टीमें लगा पा रहे हो, तो हज़ार रुपये जहाँ पर आप यहाँ पर आप बीस टीमें लगाते हैं, ठीक है। बीस टीमें आपने लगाई, पचास रुपये के हिसाब से हज़ार रुपये की आपकी इन्वेस्टमेंट हुई, उसकी जगह पे सिर्फ तीन टीमें यहाँ पर आपने लगाई और तीन सौ पिचहत्तर रुपये लगा दिए। अब यहाँ पे क्या होगा आपको पता है, जैसे आप तीन सौ पिचहत्तर रुपये लगाओगे ना, तो जो भी तीन सौ पिचहत्तर रुपये लगाता है वो बंदा एवरेज टीम के साथ में जाना प्रीफर करता है, वो ज़्यादा रिस्क नहीं लेता है। अगर वो यहाँ पर ज़्यादा रिस्क नहीं लेगा, एवरेज टीम के साथ में जाएगा, तो इस चीज़ का हमें सीधा फायदा मिल जाता है। क्यों? क्योंकि इतना ज़्यादा उसने पैसा लगा दिया है तो वो ये सोचेगा कि यार ये जो पैसा लगाया है वो वापस हमें मिल जाना चाहिए, ठीक है। तो अगर वो पैसा हमें वापस मिल जाना चाहिए तो वो एवरेज टीम लगाएगा, वो ज़्यादा रिस्क नहीं लेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यशस्वी जायसवाल को हम एक टीम के अंदर वाइस कैप्टन बना देंगे। एक बार आप खुद सोचो, आपने भी ये सोचा था क्या यशस्वी जायसवाल को वाइस कैप्टन बनाओगे? हो सकता है यशस्वी जायसवाल यहाँ पर नहीं चल पाए, फ्लॉप हो जाए, वाइस कैप्टन अपना फ्लॉप हो गया, तीन सौ पिचहत्तर रुपये डूब गए। लेकिन मान लो कि वो बंदा सही में चल गया वाइस कैप्टन के तौर पर, बैट्समैन यहाँ पर इस मैच में अच्छा करेंगे, तो यहाँ पर आपके जो तीन सौ पिचहत्तर रुपये हैं वो आपको पंद्रह लाख रुपए भी जिता सकते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर आप समझ रहे हो ना कि जो सारा खेल है, जो सारा कॉम्बिनेशन है वो किस तरीके से काम कर रहा है। तो यही चीज़ यहाँ पर मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि जो सारा खेल होता है वो प्रिडिक्शन का होता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और देखो, ठीक है, जैसे नौ सौ निन्यानवे में जो टीम लगाएगा बंदा वो अच्छी नहीं लगाता है। यहाँ पर मेरी एक बार रैंक वन आई हुई और पाँच लाख रुपये मेरे को मिले हुए हैं। तो मतलब मैं यही कहना चाहता हूँ कि थोड़ा सोचो, क्योंकि वहाँ पे मेरी इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा थी, दस पंद्रह हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट थी। तो यहाँ पर मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूँगा, बट रिकमेंड मैं ये करूँगा कि थोड़ा रिस्क लेना सीखो। अगर रिस्क ले रहे हो तो प्रॉपर रिस्क लो, ठीक है। इन्वेस्टमेंट आप कम करते हो तो रैंक वन भी कम करो। जैसे कि रैंक वन पे यहाँ पर सवा एक लाख रुपए दिखा, सॉरी एक लाख पिचहत्तर हज़ार रुपये दिखा रहा है और डेढ़ सौ रुपये की इन्वेस्टमेंट है। पाँच सौ रुपये के अंदर आपने तीन टीमें लगा दी तो क्या बुरा है, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत अच्छी है, तो थोड़ा सा रिस्क लेके ट्राई कर सकते हो, पर टोटली आप अपने ऊपर ही ट्राई करो कि यार जो आप टीम बनाओ वो आप बना सकते हो, मतलब अपने हिसाब से बनाओ। मैं हज़ार रुपये लगाता हूँ, किसी का भी पाँच टीमें लगाता हूँ, पाँच हज़ार रुपये भी लग जाता है और रैंक वन वाले को पचास हज़ार रुपये मिल जाते हैं। तो मिनी ग्रैंड लीग के अंदर मेरी रैंक वन आ जाती है। मेगा कॉन्टेस्ट सबका यहाँ पर टारगेट लक के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि अगर यहाँ पर आप देखोगे तो इस चीज़ को यहाँ पर आप देख सके समझ सकते हो कि फोर्टी नाइन रुपीज़ यहाँ पर अपनी टोटल प्राइस सॉरी अपना एंट्री अमाउंट है। रैंक वन वाले को डेढ़ करोड़ रुपए है, रैंक टू वाले को सत्तर लाख, फिर सत्ताईस लाख। तो ये जो अमाउंट है ये टोटली लक के ऊपर डिपेंड करता है। और कोई भी यूट्यूबर, एक भी यूट्यूबर ऐसा नहीं जिसने यहाँ पर रैंक वन है कभी इस मेगा कॉन्टेस्ट के अंदर लाया होगा, ठीक है। तो ये खेल अगर आप समझोगे तो ही यहाँ पर आप जीत पाओगे। और एक तो गुरु की टीमों से किसी को नहीं खेलना है, गुरु की टीमें सबसे यहाँ पर बेकार होती है, ठीक है। अब यहाँ पर आप अपना पास्ट लाइनअप भी देख सकते हो कि पास्ट लाइनअप किस किस का था, और ये सब देखने की जरूरत नहीं है। अपन लाइनअप के टाइम पे टीम को अपडेट कर देंगे, जो कि यहाँ पर मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। और टेलीग्राम पर आ जाना, मेरी फाइनल टीम वही होती है। और एक चीज़ और कि गिव अवे यहाँ पर हो रहे हैं, इस वीडियो के अंदर मैंने अभी गिव अवे नहीं रखा है। अगर आप comment करके बोलोगे तो डेफिनेटली इसके बाद की वीडियो के अंदर मैं गिव अवे रख लूँगा। अगर आप चाहते हो कि आप इंटरेस्टेड हो तो मैं रख लूँगा। और हाँ, गिव अवे के जो विनर अनाउंसमेंट है वो सारे के सारे टेलीग्राम पर हो गए हैं, और यहाँ पर उन सभी को प्राइस मनी देना बाकी है, मैं जानता हूँ। तो ये सीरीज़ एक बार कंप्लीट हो जाए, क्योंकि यार वहाँ पे दो से तीन हज़ार मैसेज है अभी, मतलब दो से तीन हज़ार मैसेज कोई कम नहीं होते, बहुत ज़्यादा मैसेज होते हैं। तो उन सभी के मैसेज यहाँ पर देखने में मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो आपका नंबर बहुत जल्दी आ जाएगा, जैसे आपका नंबर आ जाएगा मैसेज मैं देख लूँगा, उसके बाद मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना कि मैं आपको इग्नोर कर रहा हूँ। यहाँ पर अगर आप खुद मेरे से कनेक्ट करना चाहते हो, जिन्हें नहीं पता हो, तो आप Perfect Win वन जीरो एट आप टेलीग्राम के ऊपर अबाउट सेक्शन में देखोगे तो वहाँ से आप मेरे को मैसेज कर सकते हो। आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो वहाँ पर मैं सोल्यूशन निकालने का ट्राई करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर अपनी टीम के ऊपर बात कर लेते हैं। तो जैसा मैं आपको बता रहा था कि विकेट कीपर से हम क्लासन के ऊपर जाएंगे। अगर क्लासन की लास्ट मैच की परफॉर्मेंस भी अगर हम देखें तो आप सभी जानते हो कि वो कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं थी, ठीक है। अगर यहाँ पर अब मैच की परफॉर्मेंस की भी बात करूँ तो इस प्लेयर ने ओनली फॉर सात रन की पारी खेली थी, ठीक है। इसी के साथ में अपना शर्मा की भी देखें परफॉर्मेंस तो इतनी कुछ खास नहीं थी, लेकिन स्टब्स की थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी थी, ठीक है। तो इस मैच के अंदर हम जो टीम बनाएंगे तीन टीमों के साथ में जाएंगे। क्लासन एक के अंदर क्लासन विकेट कीपर है, एक के अंदर शर्मा विकेट कीपर है, एक थोड़ा सा हाई रिस्क प्लेयर हो जाएगा, एक के अंदर स्टब है, ठीक है। विकेट कीपर में अपन कोई कुछ नहीं कह सकते कि कौन सा चल जाए और कौन सा फ्लॉप हो जाए। मैं पर्सनली बोलूँ अगर स्मॉल लीग खेल रहे हो तो क्लासन के साथ में जाओ, अगर ग्रैंड लीग की सिंगल टीम के साथ में जा रहे हो तो स्टब के साथ में जाओ, ठीक है। और तीन टीमें बना रहे हो तो तीनों विकेट कीपर को एक एक टीमों के अंदर वेटेज दे दो। तीनों के तीनों विकेट कीपरों को साथ में लेने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये ओडीआई के मैच नहीं है। ओडीआई के मैच होंगे तब सोचा ये सीनेरियो चल सकता है, लेकिन ये टी ट्वेंटी मैच है, यहाँ पर प्लेयर जल्दी आउट होते हैं।
इसीलिए क्योंकि उनके ऊपर प्रेशर होता है जल्दी जल्दी खेलने का। अगर जल्दी जल्दी खेलने का प्रेशर है तो वो आउट भी जल्दी होंगे। तो ये चीज़ हम समझते हुए क्या करेंगे कि इन प्लेयर पर ज़्यादा वेटेज हम नहीं देंगे, बल्कि मतलब तीनों को साथ में ज़्यादा वेटेज नहीं देंगे, तीनों को अलग अलग विकेट देंगे वेटेज। अब मैं कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको जल्दी बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले एक बार थोड़े बहुत प्लेयर को भी देख लेते हैं। इसी के साथ में सूर्य कुमार यादव हमारा फिक्स प्लेयर है, हमारी सारी टीमों के अंदर होगा। डेविड मिलर तीन में से दो टीमों के अंदर हम रखेंगे रखेंगे, ठीक है। इसी के साथ में हेनरिक्स, हेनरिक्स के ऊपर भी आपको वेटेज देना है। शुभमन गिल, शुभमन गिल इस मैच के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लास्ट टाइम आउट हो गया था, ये गलती मत करना मिस करने का। रिंकू सिंह इस बार यहाँ पर फिक्स प्लेयर में आप रख सकते हो, लेकिन बहुत रिस्की है क्योंकि यार अगर शुभम गिल वगैरह अच्छे प्लेयर चल जाते हैं तो रिंकू सिंह को ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा। तो रिंकू सिंह इस बार कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अच्छा ऑप्शन नहीं है, इसको सिर्फ आप टीम के अंदर रख सकते हो। Tilak Varma high risky player है, तो यहाँ पर आप तिलक वर्मा को as a high risky player के तौर पे रखोगे, मतलब अपनी टीम के अंदर शामिल कर देना। और यशस्वी जायसवाल जो है वो as a vice captain risky team के अंदर भी रख सकते हो। तीन टीम आप जो बनाओगे उसमें से एक टीम के अंदर यशस्वी जायसवाल को एज अ वाइस कैप्टन बना देना, ठीक है। ऑलराउंडर से बताऊं, एडम मार्कम, एडम मार्कम पे कोई डाउट करना ही नहीं है, ये फिक्स प्लेयर है, एज अ वाइस कैप्टन के लिए स्मॉल लीग के लिए बहुत अच्छा है। या फिर आप ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हो, बहुत ज़्यादा सेफ साइड जाना चाहते हो तो इसको कैप्टन भी बना सकते हो। इसी के साथ में रविंद्र जडेजा, रविंद्र जडेजा एक थोड़ा सा रिस्की प्लेयर है, तो अपनी तीन में से सिर्फ एक टीम के अंदर रखो, इनफ है। अगर यहाँ पर बॉलर्स को एडवांटेज मिलता तो मैं रविंद्र जडेजा को रखता, लेकिन बैट्समैन बैटिंग के लिए यहाँ पर मैं प्रीफर नहीं करूँगा इस मैच के अंदर, ठीक है। मोहम्मद सिराज आप नो डाउट अपनी टीम के अंदर शामिल करोगे, कुलदीप यादव को आप वेटेज दोगे। अर्शदीप सिंह, अर्शदीप सिंह ये आईपीएल के अंदर बहुत अच्छे विकेट लेता है, लेकिन अभी इसने यहाँ पर एक भी विकेट नहीं लिया है। तो यार ये सारे प्लेयर आईपीएल में चलते हैं, मेरे को कहीं ना कहीं ऐसा लगता है। आपको क्या लगता है कि जो भी इसे शुभम गिल है, शुभमन गिल है और अर्शदीप सिंह है, ये सारे के सारे प्लेयर के आईपीएल में ज़्यादा अच्छे चलते हैं क्या? क्योंकि इन्हें ज़्यादा वहाँ पैसा मिलता है और यहाँ पर देश के लिए खेल रहे हैं। लेकिन चलो अब ये सब बातें अपन नहीं करते, ये सिनेरियो क्या है अपन नहीं समझते ये चीज़ को, लेकिन हाँ मेन चीज़ ये कि आप अपना comment करके बताओ कि यार आपको क्या लगता है, ठीक है। देन यहाँ पर नेक्स्ट प्लेयर अपना शमसी, मैंने आपको बता दिया, इसको आप वेटेज दोगे, ठीक है। इसी के साथ में अपना जो मुकेश कुमार है इस पर भी आपको वेटेज देना। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन तो मैं विकेट कीपर में किसी में किस सॉरी किसी को भी नहीं बना रहा हूँ, ठीक है। विकेट कीपर से कोई भी अच्छा ऑप्शन यहाँ पर नहीं है। देन यहाँ पर बैट्समैन में से बात करूँ तो बैट्समैन से हमारे पास काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। शुभमन गिल है इस मैच के लिए वाइस कैप्टन के लिए अच्छा ऑप्शन सेफ टीम के अंदर, और स्मॉल लीग के अंदर सूर्य कुमार यादव कैप्टन रहेगा, मैं अपनी ग्रैंड लीग के लिए भी कैप्टन रहेगा। डेविड मिलर को सिर्फ टीम के अंदर रखना है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आप नहीं बनाओगे। हेनरिक्स को यहाँ पर आप क्या करोगे, एज अ वाइस कैप्टन के तौर पर प्रीफर करोगे। यशस्वी जायसवाल यहाँ पर वाइस कैप्टन रहने वाला है। रिंकू सिंह को आप कैप्टन के तौर पर प्रीफर करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन उस केस में आपको यह मान के चलना पड़ेगा कि शुभमन गिल एक फ्लॉप प्लेयर रहेगा, ठीक है। इसके साथ में तिलक वर्मा भी हमारे पास अच्छा ऑप्शन है, आप ऐसे टीस टीम के अंदर इसको रख सकते हो। Aiden Markram captain vice captain के लिए अच्छा ऑप्शन है। रविंद्र जडेजा कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आप प्रीफर नहीं करोगे, और बॉलर्स में से मैं यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाऊंगा। तो इसके देखो इस मैच में अपन कम टीम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हम बैट्समैन पे वेटेज दे रहे हैं और यहाँ पर हमारे पास कम ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, तो ज़्यादा टीमों के साथ में जाने की हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। बाकी मेरी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके जल्दी से ज्वाइन कर दो। और इस टीम के अंदर क्या चेंजेस करना चाहते हो comment करके जरूर बताओ।